लंदन में राहुल गांधी के बयान पर संसद में संग्राम। लोकसभा की कार्यवाही पहले 2 बजे फिर कल तक के लिए स्थगित की गई। राहुल गांधी के बयान को लेकर राज्यसभा में जोरदार हंगामा। पीयूष गोयल ने कहा कि राहुल गांधी ने देश के लोकतंत्र का अपमान किया है, उन्हें माफी मांगनी चाहिए। गोयल को जवाब देते हुए मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि देश के प्रधानमंत्री झूठ बोलते हैं। सूत्रों की माने तो राहुल गांधी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। लंदन में दिए बयान पर विशेषाधिकार समिति ले सकती है स्वतः संज्ञान। फिलहाल राष्ट्रपति अभिभाषण पर बहस के दौरान राहुल गांधी के भाषण का मामला देख रही है विशेषाधिकार समिति। बजट सत्र से पहले विपक्षी सांसदों का प्रदर्शन। विपक्षी पार्टियों पर जांच एजेंसियों के गलत इस्तेमाल का आरोप। प्रदर्शन में आम आदमी पार्टी, बीएसआर समेत कई दलों के नेता शामिल हुए। सभी ने अडानी मुद्दे पर जेपीसी के गठन की मांग की। अडानी, महंगाई और बेरोजगारी को लेकर कांग्रेस का देशव्यापी प्रदर्शन। चंडीगढ़ में हिरासत के लिए गए हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष चौधरी उदयभान और सांसद दीपेंद्र सिंह हुड्डा। भोपाल में कांग्रेस का जोरदार प्रदर्शन। मुंबई में भी कांग्रेस सड़क पर उतरी। कांग्रेस के नेताओं ने केंद्र सरकार पर सरकारी संस्थाओं के दुरुपयोग का आरोप लगाया। प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले के नेतृत्व में कांग्रेसियों ने गिरगांव चौपाटी से राजभवन तक पैदल मार्च निकालने की कोशिश की। ईडी की कार्रवाई पर तेजस्वी यादव का बड़ा बयान। तेजस्वी यादव ने कहा, अमित शाह की क्रोनोलॉजी समझने की जरूरत है। सरकार बन रही थी उस दिन भी छापेमारी हो रही थी। छापेमारी में क्या कुछ मिला वो बताएं। हम डरने और झुकने वाले नहीं। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को लगा बड़ा झटका। शिवसेना में शामिल हुए भूषण देसाई पूर्व मंत्री सुभाष देसाई के बेटे हैं। राजस्थान के जयपुर में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान का शक्ति प्रदर्शन। दोनों नेताओं ने निकाली तिरंगा यात्रा। जयपुर के सांगानेरी गेट से शुरू होकर अजमेरी गेट पहुंची यात्रा। वन रैंक वन पेंशन को लेकर दिल्ली के जंतर मंतर पर पूर्व सैनिकों का विरोध प्रदर्शन। जंतर मंतर पर आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के पूर्व सैनिकों ने केंद्र से 7 सूत्रीय मांग की। युद्ध में शहीदों और घायलों को वन रैंक वन पेंशन में पेंशन वृद्धि का लाभ दिए जाने की मांग की गई। ऑस्कर्स में लहराया भारत का परचम। RRR film के गाने नाटू नाटू को मिला ऑस्कर अवार्ड। SS Rajamouli के निर्देशन में बनी RRR के नाटू नाटू का नाम जैसे ही दीपिका पादुकोण ने लिया, पूरा हॉल तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। पीएम मोदी ने दिग्गजों को बधाई दी। The elephant whisperers के लिए बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का अवार्ड लेने के बाद गुनीत मोंगा ने कहा, भारतीय प्रोडक्शन के लिए पहला ऑस्कर जीता है। 2 महिलाओं ने ऐसा किया है, मैं अब भी कांप रही हूं। प्रयागराज के उमेश पाल शूटआउट के आरोपी अभी भी गिरफ्त से बाहर। हत्याकांड में शामिल शूटर अब्दुल का पोस्टर जारी किया गया है। पुलिस ने अब्दुल कवी पर 50,000 का इनाम घोषित किया है।
अतीक अहमद की फरार पत्नी शाइस्ता परवीन की गिरफ्तारी के लिए भी पुलिस की दबिश जारी है। गिरफ्तारी से बचने के लिए शाइस्ता परवीन ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की। पुलिस ने शाइस्ता पर 25,000 का इनाम घोषित किया है। कभी भी गिरफ्तार हो सकता है पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान। इमरान के खिलाफ नॉन बेलेबल वारंट जारी है। इमरान की गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद पुलिस लाहौर पहुंची। गोवा के अंजुना बीच पर टूरिस्ट परिवार पर हथियारों से हमले के मामले में गोवा पुलिस ने 3 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इस हमले में टूरिस्ट परिवार के लोगों को गंभीर चोटें आईं। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में सनसनीखेज वारदात। पैसों के लालच में बड़े बेटे ने पिता की हत्या की। मर्डर के बाद आरोपी ने पिता का शव एक बड़े सूटकेस में छिपाकर रखा था। कोरोना के बाद देश में इन्फ्लुएंजा के मरीजों ने चिंता बढ़ाई। चंडीगढ़ में H3N2 influenza virus की एंट्री, 7 संक्रमित मरीज मिले। स्वास्थ्य विभाग ने एडवाइजरी जारी की, टेस्टिंग बढ़ाने के निर्देश। साउथ अफ्रीका में साइक्लोन फ्रेडी ने तबाही मचा रखी है। मोजाम्बिक और मलावी में अब तक इस तूफान से 44 लोगों की जान जा चुकी है। करीब 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। लाखों लोग इस साइक्लोन से प्रभावित हैं।